देखो, पिछले साल Redmi की Note 10 सीरीज लॉन्च हुई और मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि Redmi की Note सीरीज की सबसे ज़्यादा पॉपुलर सीरीज थी और यूट्यूबर्स ने भी भर भर के सीरीज की तारीफ की, वैसे हमने भी की थी। और लोगों ने इसके स्पेक भी देखे भाई कि बहुत कम प्राइस में काफी अच्छे स्पेक ऑफर कर रहा है, तो काफी सारे लोगों ने सोचा कि भाई परचेज कर लेते, बहुत ही कम प्राइस में अच्छा फोन मिल रहा है। अब देखो, सीरीज तो काफी ज्यादा पॉपुलर हुई, लेकिन दिक्कतों ने इस सीरीज का पीछा कभी नहीं छोड़ा। जब लॉन्च हुआ था तब भी इसमें दिक्कत थी। सबसे पहले दिक्कत की बात करें तो इसमें बग्स, ग्लिच वगैरह चलते थे और स्क्रीन फ्लिकरिंग का इशू काफी सारे लोगों को आ रहा था, जिसके ऊपर हम मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखे और लोगों ने वहां पर कमेंट किया था कि भाई एक्चुअल में ये दिक्कत आ रही है। अब देखो, जब वो वीडियो मैंने अपलोड किया था तब मेरा चैनल इतना बड़ा नहीं था, वैसे अभी भी नहीं है। हाँ, खैर वहां पर बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था, तो मैंने देखा कि भाई इतने छोटे चैनल पे इतने सारे लोगों के कमेंट आ रहे, तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये इशू बहुत बड़ा है, मतलब बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत आ रही है। अब वो दिक्कत फिक्स हुई नहीं कि एक और दिक्कत आ गई। देखो, miui 13 का stable update Redmi Note 10 Pro और Pro Max के लिए रोल आउट कर दिया गया है और काफी सारे लोगों ने इसको इंस्टॉल कर दिया है। लेकिन इंस्टॉल करने के बाद जो असली दिक्कत है वो सामने आई। जिन लोगों ने भी इसको इंस्टॉल किया उसके बाद काफी सारे लोगों का फ्रंट कैमरा वर्क करना बंद कर दिया है। तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक यूजर का फ्रंट कैमरा वर्क नहीं कर रहा और ये चीज काफी सारे लोगों के साथ हो रही है। आप ट्विटर पे जाकर चेक करेंगे तो काफी सारे लोग ट्वीट कर रहे हैं कि भाई ये दिक्कत miui 13 के stable update के बाद आ रही है और Redmi को इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए। अब लोगों ने इसके ऊपर कदम उठाना स्टार्ट कर दिया। बहुत सारे लोगों ने सर्विस सेंटर से बात की तो सर्विस सेंटर का शुरुआत में यह कहना था कि कुछ लोगों से कहा गया कि आपके फोन का मदरबोर्ड खराब हो गया है तो उसको चेंज करना पड़ेगा, इतनी इतनी कॉस्ट आएगी। कुछ लोगों से कहा गया कि पांच हजार रुपए से ज्यादा खर्चा आएगा, कुछ लोगों से कहा गया कि ग्यारह हजार रुपए से ज्यादा खर्चा आएगा। अब इसके ऊपर सर्विस सेंटर वालों को लोगों ने यह कहा कि भाई ये हमारी वजह से थोड़ी ना हुआ है, आपने जो अपडेट भेजा वो हमने इंस्टॉल किया, उसके बाद तो ये दिक्कत आ रही है। तो और लोगों का कहना बिल्कुल सही है, हमने किया होता तो बात अलग थी, भाई आपने जो अपडेट भेजा उसके बाद ये दिक्कत आ रही है तो आपको ये फ्री में करना चाहिए। अब ये सारी चीजें होने के बाद अब टाइम था कि Redmi एक कदम उठाए, इसके ऊपर कोई सोल्यूशन लेकर आए और Redmi ने किया भी। Redmi ने एक ट्वीट कर दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि काफी सारे लोगों को ऐसी दिक्कत आ रही है और जिन लोगों को भी ऐसी दिक्कत आ रही है वो नजदीकी सर्विस सेंटर में जाकर इस चीज को फ्री में ठीक करा सकते, उनसे एक रुपया भी नहीं लिया जाएगा। अब ऐसे में मैक्सिमम लोगों के दिमाग में सबसे पहला ये सवाल आता है कि भाई ये जो फ्री सर्विस है वो वारंटी वालों को मिलेगी या फिर जिनकी वारंटी खत्म हो चुकी है उनको भी मिलेगी। और सेम सवाल राकेश सर को भी आया, जिनको हम ज्ञान थेरेपी नाम से जानते हैं। उन्होंने Redmi से बात की कि भाई जिनका फोन वारंटी में नहीं है क्या उनको भी ये सर्विस मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। अब यहां पर Redmi का ये कहना है कि भाई जिनका भी फोन 18 महीने से पुराना है उनको ये सर्विस फ्री में दी जाएगी, उनसे एक रुपया भी नहीं लिया जाएगा। लेकिन अगर किसी ने लॉन्च इवेंट के दिन भी Redmi Note 10 Pro या फिर Pro Max को खरीदा होगा तो शायद इस महीने के एंड तक उसके 18 महीने पूरे हो जाए। मतलब सारे फोन अभी 18 महीने के नीचे है, तो मुझे लगता है कि कोई दिक्कत नहीं आने वाली। जिनके फोन वारंटी में है नहीं है उन सबको ये सर्विस मिलेगी। तो आप मुझे कमेंट में बताओ कि ये दिक्कत आपको आ रही है, और अगर आ रही है तो आप सर्विस सेंटर में जाकर इसको दिखाओ, क्योंकि अब वो बोल रहे कि फ्री में कर देंगे तो उनको करके देना पड़ेगा। लेकिन अगर फिर भी वो बोलते हैं कि भाई हम फ्री में नहीं करके देंगे तो आप इनके हेल्प सेंटर पे कॉल कर सकते हो। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना कि बस कैमरा की दिक्कत हो तभी फ्री में होगा, वरना कोई और प्रॉब्लम भी फ्री में हो जाएगी, ये समझ के सर्विस सेंटर तक भाग कर मत चले जाना। तो ये बस कैमरा की जो दिक्कत है वही वो फिक्स करके देंगे फ्री में, बाकी सारी चीजें आपको उसके लिए कॉस्ट देना पड़ेगा, पैसा पे करना पड़ेगा। तो आशा करते हैं कि जिनके भी फोन में ये दिक्कत आ रही है जल्द से जल्द सॉल्व हो जाए, उनके फोन फिर से ठीक हो जाए। साथ में मैंने एक और वीडियो देखा कि एक बंदे के फोन की स्क्रीन ने वर्क करना बंद कर दिया। अब वो चीज किस वजह से हो रही है मुझे नहीं पता, लेकिन इस सीरीज में कुछ बात तो थी, मतलब पॉपुलर भी हुई, साथ में बहुत सारी नई नई दिक्कतें भी लेकर आई। तो लास्ट में फिर से यही कहेंगे कि जो भी दिक्कतें आ रही है सीरीज में सारी सॉल्व हो जाए, और जिनको भी ये दिक्कत आ रही है उन्होंने पैसा पे किया है तो उनको ठीक से सर्विस मिल जाए, उनका फोन ठीक हो जाए और फिर से ठीक से वर्क करना स्टार्ट कर दे। तो यही था वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।